हर चीज़ से मेरा नाम जोड़ना ज़रूरी है क्या?
और वो हमारे पति से प्यार करेगी या फिर उसकी मेहंदी लगाएगी या कुछ और हम झेलेंगे। इतने बेवकूफ़ नहीं है हम।
Hey everyone, welcome back to the new video. यार वो आपने नोटिस किया होगा कि Armaan malik और उसकी फैमिली को ना बिग बॉस के बाद इतनी खास अटेंशन नहीं मिल रही थी। लाइक कंट्रोवर्सी होना, न्यूज़ में आना and as a professional vlogger ये तो उनकी शान है। तो फिर क्या था, आगे इनकी नई कंट्रोवर्सी जिसके हिसाब से अरमान ने चौथी शादी कर ली है। और अगर आपने इनके व्लॉग्स देखे होंगे तो आपको पता होगा कि इनके घर में ना एक मोहल्ले के बराबर स्टाफ है। घर में काम करने वालों से लेकर वीडियो एडिटर्स वगैरह सब 24 घंटे इनके घर में ही घूमते रहते हैं। और उनमें से ना एक लड़की है लक्ष्य, जो इनके बच्चों की केयर टेकर है। और लोग ना इसे ही बोल रहे हैं कि यही अरमान की फोर्थ वाइफ है। तो लोग ना अगर सिर्फ इन दोनों के रिलेशनशिप पे शक कर रहे हैं घर में इतनी सारी लड़कियां होने के बावजूद, देन कोई ना कोई बात तो ज़रूर होगी। So we will talk about everything. पर उससे पहले अगर आपको नहीं पता कि ये फोर्थ वाइफ कैसे है, अरमान की तो दो ही बीवियां हैं। तो एक्चुअली ना पायल से मिलने से पहले अरमान की शादी ऑलरेडी किसी से हो रखी थी, बट पायल के लिए उसने अपनी फर्स्ट वाइफ को छोड़ दिया था। और बाकी की कहानी तो हम सब जानते ही हैं। और ये चीज़ ना इन लोगों ने खुद ही नहीं बताई, बल्कि लोगों ने ही एक्सपोज किया था। फिर इन लोगों ने जस्टिफाई करते हुए कहा कि शादी ज़बरदस्ती हो गई थी, सतारह साल की उम्र में हो गई थी एंड इसीलिए अरमान ने उसे छोड़ दिया। लेकिन ज़बरदस्ती की शादी में भी दो बच्चे हो गए और उस बेचारी को मेंटेनेंस ना मिलने की वजह से लड़ना पड़ा। तो ना इसी रीज़न की वजह से लक्ष्य को लोग फोर्थ वाइफ बता रहे हैं, जिस पर ये लोग जस्टिफिकेशन दे रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, लक्ष्य का कोई और है और वो अपनी पर्सनल लाइफ डिस्क्लोज नहीं करना चाहती। सबसे ज़्यादा शक लोगों को तब हुआ जब पिछले साल लक्ष्य ने अरमान के नाम की मेहंदी लगाई और इस साल भी। तो अरमान का ना पहले नाम संदीप था, पर दो शादी होने के बाद उसने एक मुस्लिम नाम रख लिया। और ना सिर्फ ये ही नहीं, और भी बहुत सारे रील्स वीडियोस है लक्ष्य और अरमान के एक साथ, जो ना अरमान किसी भी और हाउस हेल्प के साथ कभी नहीं बनाता। ये दोनों साथ में जिम भी जाते हैं और लक्ष्य का पूरा इंस्टाग्राम अरमान के साथ वीडियो से ही भरा हुआ है। और एक वीडियो है जिसमें ये लोग लक्ष्य का बर्थडे बहुत ही ग्रैंड तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं। करवा चौथ वाले दिन भी दोनों बीवियों की तरह ही लक्ष्य ने भी रेड पहना था और उसके साथ भी बहुत सारे वीडियोस एंड पिक्चर्स हैं अरमान के। उनमें से किसी एक पिक्चर का कैप्शन है, लोगों का काम है आपको जज करना और हेटर्स से आपका घर नहीं चलता। बट इनका घर एक्चुअली हेटर्स से ही चल रहा है। और यहाँ भी इन दोनों का कुछ हो ना हो, बट फॉर श्योर ये दोनों ये हरकतें ना जानबूझकर ही कर रहे हैं, जिसमें ऐसा लगे कि इनके बीच कुछ है। क्योंकि सबसे बड़ा रीज़न दो बीवियों वाले ड्रामा का पैसा छापना ही है। करोड़ों में जो इनकी नेटवर्थ हो चुकी है ना, वो कभी ना होती अगर ये दोनों ना होती। अगर इतनी हेट मिलने के बाद भी इन लोगों ने ये सब कंटिन्यू ना किया होता, अगर वो रेलेवेंट रहने के लिए एक और शादी कर भी ले तो कोई बड़ी बात नहीं होगी और ना सभी साथ भी देंगे, क्योंकि इन्हीं चीज़ों से तो इनका घर चलता है। इनकी शादी शादी से ज़्यादा एक डील है। अभी भी ना अंदर से क्या है वो तो किसी को नहीं पता, बट बाहर से ना ये लोग ऐसा दिखाना चाहते हैं कि हमारे बीच सब कुछ सही चल रहा है, ये इनका कॉन्सेप्ट है। लक्ष्य हेट कमेंट्स पढ़ रही थी तो किसी ने कमेंट किया कि अगर तुम्हारे बीच कुछ भी नहीं है तो तुम राखी क्यों नहीं बांध देते अरमान को। एंड she said कि लोग राखी बांधकर भी क्या क्या करते हैं, तो राखी बांधने का क्या ही फ़ायदा।
ये तो वही लॉजिक हो गया ना कि रोड पर कितने सारे एक्सीडेंट हो रहे हैं तो तुम गाड़ी चलाना ही बंद कर दो, या फिर पढ़ लिख कर तुम्हें नौकरी नहीं मिल रही है तो तुम पढ़ना ही बंद कर दो। और ये लोग लोगों को ब्लेम कर रहे हैं कि उनकी सोच गंदी है, जबकि खुद ऐसी रील्स और वीडियोस बना रहे हैं जिससे ऐसा लगे लोगों को। अपनी हाउस हेल्प के साथ ऐसे गानों पे रील्स कौन ही बनाता है, उसे जिम में इतनी हेल्प कौन ही करता है। अब ना इनका ये नया ड्रामा शुरू हो गया है। पहले खुद ही भर भर के ऐसी रील्स एंड वीडियोस बनाए जिससे लोगों को लगे कि इनका अफेयर चल रहा है, और अब ना क्लैरिफिकेशन देते हुए चार पांच वीडियो बना दिए, क्योंकि अल्टीमेटली इन्होंने ये सब अटेंशन के लिए ही तो किया था। एंड इसमें ना ऑडियंस की भी गलती है, because I don't understand why people really watch this mess. Imagine a guy is having more than seven million subscribers just because he has two wives. जहाँ पॉलीगैमी इलीगल है वहीं ये इंसान इन सब चीज़ों को प्रमोट कर रहा है। And instead of reporting this kind of content people are watching this mess and supporting him. YouTube तो छोड़ो, बिग बॉस जैसे रियलिटी शो में भी इनको दिखाया जा रहा है। लोगों को नेशनल टेलीविज़न पे भी ये डर्टी फैमिली ड्रामा दिखाया जाता है। Now just imagine some young boys watching this without knowing how wrong it is. क्या वो इससे इंस्पायर नहीं होंगे? क्या उनको नहीं लगेगा कि ये करना भी सही है और इसमें कुछ भी गलत नहीं है? So what you think about it, let me know in the comment section and thank you for watching.